या तो इस मूवी का कॉन्सेप्ट इतना महान था कि मुझे समझ नहीं आया, और या फिर इसमें कॉन्सेप्ट था ही नहीं। कुल मिलाकर कहूँ तो इस मूवी ने मेरे डेढ़ घंटे से भी ज़्यादा टाइम खराब कर दिया। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ what are the Odds. कसम से मेरा मन बिल्कुल नहीं कर रहा इस मूवी के बारे में बात करने के लिए, बट क्या करें यार, रिव्यू है, रिव्यू करना पड़ेगा। इसे डायरेक्ट किया है मेघा रामास्वामी ने। इसके अंदर कास्ट है Abhay Deol, Karanvir Malhotra, Yashaswini Dayama और बाकी अन्य कलाकार। इस मूवी को देखने के बाद सबसे बड़ी मुझे टेंशन इस बात की हुई कि मैं आप लोगों को ये मूवी समझाऊं कैसे, क्योंकि बगैर कॉन्सेप्ट, बगैर कहानी, एक बिना सर पैर की मूवी को समझाना बहुत मुश्किल हो जाता है यार। सबसे पहले ये मूवी जो है वो मैकॉले ने भारतीय सिस्टम को बर्बाद करने के लिए एक जो वो नीति लेके आया था एजुकेशन से रिलेटेड, उस पर ये, उस लैंग्वेज पर ये आधारित है, यानी कि इंग्लिश लैंग्वेज पर आधारित है। देखो ये जो लाइन मैंने बोली है मैकॉले वाली, इसको समझने के लिए दिमाग लगाना पड़ेगा। इसमें एक या दो लाइनों को छोड़ दें, पूरी की पूरी मूवी इंग्लिश में है। अब मुझे ये समझ नहीं आता है कि यार बाहर वाले यानी फॉरेनर जो हैं या हॉलीवुड जो मूवीज या सीरीज होती हैं वो अगर इस देश में लाते हैं तो हिंदी में कन्वर्ट कराते हैं, यहाँ वालों को कौन सा भूत चढ़ता है कि वो इंग्लिश में बनाने स्टार्ट कर देते हैं। तो मैं आप लोगों को इसकी कहानी समझाने की कोशिश करता हूँ। एक लड़की है विवेक, हाँ हाँ एक लड़के का नाम लड़की रख सकती है, इक्वालिटी भैया इक्वालिटी। विवेक एक टीनेजर है, एक लड़की है, कहीं विवेक के नाम से तुम थोड़ा सा बौखला जाओ। तो इसकी उम्र 16 से 17 साल की एक टीनेजर जैसी दिखाई गई है। और टीनेजर का दिमाग होता भी कैसे है, यानी अपने ही चलाने वाले सामने वाले की बिल्कुल नहीं सुनते, उन्हीं को लगता है कि वही है सब कुछ इस दुनिया में। और जो विवेक है वो बिल्कुल ऐसी ही लड़की है जो रूल्स की परवाह नहीं करती, वो एग्जाम नहीं देना चाहती क्योंकि उसे लगता है कि जो एग्जाम जो होते हैं क्या होते हैं। और एक दूसरी तरफ इस अश्विनी है, एक लड़का, अब ये एक लड़का है जो बिल्कुल अपोजिट है विवेक के, यानी वो एक वेल ड्रेस्ड एक हेड बॉय उसमें दिखाया गया है इस मूवी में। दोनों बाय चांस मिलते हैं और वो पूरा दिन एक साथ बिताते हैं, अपनी बातें वो शेयर करते हैं और जितना हो सकता है वो ऑडियंस को बोर करने की उतनी ही वो कोशिश करते हैं। और ऑडियंस बोर नहीं होती, उनके सर में दर्द हो जाता है। विवेक 40 साल के एक आदमी को पसंद करती है जो है Abhay Deol. उधर अश्विनी वो भी 35 से 40 साल के एक औरत को पसंद करता है। साला चल क्या रहा है इस मूवी में। ओए टीटू लट निकाल और तेल लगा उसमें और राइटर का एड्रेस निकाल यार, कौन है वो? नहीं सच में कुछ और कमी थी तो कचरा और डाल देते उसके अंदर। अरे मुझे ये समझ नहीं आ रहा नेटफ्लिक्स वाले इस लॉकडाउन में पगला गए हैं क्या, बिना सोचे समझे वो वेब सीरीज और मूवीज बनाए जा रहे हैं। मेरा दिमाग ये यूट्यूब वर्सेस टिकटॉक की इतनी सारी वीडियो देख कर नहीं हुआ जितना ज्यादा दिमाग खराब मेरा ये मूवी अकेले देखने से हो गया। एक बात बोलूंगा नेटफ्लिक्स इंडिया से, अगर तुम अपनी ऑडियंस को मारना ही चाहते हो तो सीधा जहर दे दो ना यार। ये धीरे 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 बकवास चीजें बना के उन्हें धीरे धीरे क्यों मार रहे हो यार, इसमें ज्यादा तकलीफ होती है। अबे तुम्हारी दिक्कत क्या है? इस दुनिया में जितने भी लोग कोरोना की वैक्सीन बनाने में लगे हुए हैं, मैं उनको यही कहने वाला हूँ, जिनको भी कोरोना है उनको नेटफ्लिक्स इंडिया के ये कॉन्टेंट दिखा दो। अरे कोरोना खुद रोएगा कि वो इस धरती पे क्यों आया। हाँ मुझे पता है बहुत बकवास जोक था, लेकिन क्या करूं, मूवी कौन सी अच्छी थी। अब एक्टिंग की बात करते हैं। Abhay Deol को वैसे ही बहुत कम टाइम मिला है। बाकी अन्य कलाकारों की बात करें तो जैसे इस मूवी में ना कॉन्सेप्ट था ना कोई कहानी थी, वैसे इसमें कोई एक्टिंग भी नहीं थी, बिल्कुल बकवास चीजें थी इसमें।
और सबसे मजेदार वाली बात तो तब हुई जो मैंने आईएमबीडी के ऊपर इसकी रेटिंग देखी 7.1 आउट ऑफ 10। मुझे ये रेटिंग देख के वहां पर हंसी आई, मतलब ये कौन थे? छियासठ बंदे थे, 66 परसेंट। अब कौन थे? शायद ये इनके क्रू मेंबर ही थे, उनसे जबरदस्ती उनका फोन लिया गया होगा और जबरदस्ती रेटिंग दी गई होगी। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूंगा वन आउट ऑफ टेन स्टार। मैं एक ही बात बोलूंगा अपनी ऑडियंस से, ये 166 हो गए मेरे, मुझे बहुत खुशी है। देखो दूर रहो इस चीज से, अगर अपना इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर नहीं करना चाहते हो तो ऐसी मूवी से दूर रहना। ये बकवास मूवीज है, तुम्हारे दिमाग में कचरा और तुम्हारी इम्यूनिटी सिस्टम को खराब कर देंगी। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।